नमस्कार साथियों, nirmana classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। समस्या और समाधान की अगली कड़ी में हम लोग पुनः साथ में हैं। पिछले वीडियोज आप देखे और कुल मिलाकर के आपको बातें समझ में आ रही हैं। अपने कैरियर के प्रति हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, केवल इधर उधर की बातों में नहीं है। चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दें। इस समय ऐसे प्रश्नों की चर्चा समस्या और समाधान में हो रही है जो प्रीलिम्स में भी प्रश्न हैं, मेंस के लिए भी प्रश्न हैं और इंटरव्यू के भी प्रश्न हैं। मेंस में भी आपको कोई बात लिखना है तो उसे आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा और इंटरव्यू में तो क्रॉस क्वेश्चन भी होते हैं, तो उस हिसाब से भी आपका उत्तर तैयार होना चाहिए। आज का हमारा जो समस्या है उस समस्या में क्या है, <clears throat> आ ने बा को कलकत्ता जाने वाली रेलगाड़ी को पटरी से उतारने के लिए औजार देने का अनुबंध दस हजार रुपये का प्रतिफल लेकर किया। यानी कि <clears throat> आ और बा के बीच एक अनुबंध होता है, एग्रीमेंट होता है दस हजार रुपये के बदले, और एग्रीमेंट तो वाइड होगा, जान ही रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसे कार्य के लिए हो रहा है जो विधि विरुद्ध है। ट्रेन को डीरेल करना, रेल को पटरी से उतार देना एक बहुत बड़ा नुकसान होगा, तमाम बातें होंगी। ठीक है, कंफर्म हो गया कि डीरेल करना एक अपराध है, उसका अनुबंध किया है प्रतिफल लेकर, और उसके बदले आ ने बा को औजार दे दिए, औजार भी दे दिए हैं। आ ने कौन सा अपराध किया है? सामान्य सा प्रश्न है, पाँच नंबर का, प्री में भी आ सकता है तो आप सीधे चुन लेंगे, मेंस में आएगा तो कुछ कारणों को लिखना पड़ेगा, इंटरव्यू में आएगा तो कुछ अतिरिक्त बातों को भी आपको जानना पड़ेगा। तो क्रमशः हम जानते हैं, क्रमशः जानते हैं। <clears throat> जैसा कि आप दृष्टांत देख रहे हैं, समस्या देख रहे हैं, यहाँ पर बहुत सीधी सी बात है। यहाँ सीधे तौर पे हम चलेंगे, कंक्लूजन नहीं लिखेंगे, सीधे तौर पर चलेंगे। ठीक है, दुष्प्रेरण का अपराध, कौन सा अपराध किया है? दुष्प्रेरण का अपराध किया है। बहुत अच्छी बात। <clears throat> दुष्प्रेरण का अपराध किस कैटेगरी का? तो धारा एक सौ सात के तीसरे क्लाज की, ठीक है, का जो तीसरा खंड है उसमें, ठीक, एक सौ सात के तीसरे खंड में क्या लिखा हुआ है बहुत स्पष्ट आप देखते हैं, साशय सहायता, साशय सहायता लिखा हुआ है।
107 के तीसरे खंड में क्या लिखा है? साशय सहायता। ठीक, यानी कि आपका उत्तर स्पष्ट है कि आ साशय सहायता द्वारा, धारा 107 के तीसरे खंड के अनुसार साशय सहायता द्वारा एक अपराध करने के दुष्प्रेरण कर रहा है। ठीक, अनुबंध में मत उलझिए, दस हजार रुपये में मत उलझिए, बस उसके एक्ट के नेचर को देखिए तो वो साशय सहायता कर रहा है। चलिए हो गया। ठीक, अब हम स्पष्टीकरण दो देखते हैं <clears throat> जिसमें सुकर शब्द भी लिखा हुआ है, यानी कि इसे स्पष्ट करने के लिए हम साथ में स्पष्टीकरण दो <clears throat> इसको भी लिखेंगे। यानी कि आईपीसी के दिए गए दो प्रोविजन स्पष्ट तौर पर हो गए कि साशय सहायता और स्पष्टीकरण के अनुसार सुकर बनाना। सुकर यानी कि आसान, आसान बना रहा है। ठीक है, अब आसान बनाएगा, फैसिलिटी देगा, फैसिलिटेट करेगा तो दुष्प्रेरण वो करेगा। ये बात स्पष्टीकरण ने बता दिया। अब बात आई कि क्या दुष्प्रेरण करना मात्र ही अपराध हो गया, तो उत्तर है यस। तो किसका दुष्प्रेरण करना, तो एक उत्तर मिलता है धारा 108 में, धारा 108 में अपराध, ठीक है, किसी अपराध का दुष्प्रेरण अपराध है। यानी कि दुष्प्रेरण डिफाइन है 107 में और धारा 108 बताती है। ठीक है, 108 की लाइनें बिल्कुल स्पष्ट हैं, बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए कि वह व्यक्ति दुष्प्रेरण, अपराध का दुष्प्रेरण करता है जो अपराध के किए जाने का दुष्प्रेरण करता है। यानी कि किसी अपराध को किए जाने का दुष्प्रेरण किया जाना ही दुष्प्रेरण का अपराध होता है। ये बात स्पष्ट हो गई। अब अगली बात, इतनी बात तो आपकी हो गई और यही आपका उत्तर है। मेंस में जब आप लिखेंगे तो यही आपका उत्तर है, लेकिन कुछ और बातों को भी आपको मेंशन करना पड़ेगा कि भाई ये अपराध का दुष्प्रेरण करना, तो ये कौन सा अपराध है। ठीक है, डीरेल करना, रेलगाड़ी को पटरी से उतार देना। तो आप कुछ अन्य बातों को भी याद रखिए, ठीक है, कि यहाँ जो 108 में लिखा है इसका अर्थ क्या होता है, इस बात को भी समझिए कि किसी अपराध की कैटेगरी में क्या आता है। अब यहाँ एक मुद्दा और आता है, क्या दुष्प्रेरण का अपराध जो आईपीसी में है वो सिर्फ आईपीसी में घोषित ऑफेंसेज पर ही लागू है या अन्य जगहों पर भी लागू है? तो आप देखेंगे पूरे आईपीसी में डीरेल करना, ट्रेन को पटरी से उतार देना या इसका प्रयास करना, ऐसा कोई भी अपराध आपका लिखा हुआ नहीं है। अब बात आई, ये तो अपराध स्पष्ट दिख रहा है और लेकिन आईपीसी में लिखा हुआ नहीं है, तो जो यह प्रश्न है, हो सकता है प्रश्न बदल करके आपसे पूछे कि क्या दुष्प्रेरण का अपराध सिर्फ आईपीसी में लिखे हुए अपराधों पर ही लागू होता है या अन्य पर भी लागू होता है। तो आपका उत्तर क्या है? डीरेल करना, पटरी से उतारना, ठीक है, इसके बारे में भी आपको जानना पड़ेगा। रेलगाड़ी को पटरी से उतारना, रेलवे एक्ट में जब आप जाएंगे, रेलवे एक्ट में जब आप जाएंगे तो इसकी धारा 150 के तहत ये अपराध है। किसी भी रेलगाड़ी को पटरी से उतारने का अपराध रेलवे एक्ट की धारा 150 के अंतर्गत अपराध है। और, और क्या आईपीसी धारा 40 जो अपराध को या अपराध के डिफाइन तो नहीं कह सकते हैं, डेफिनेशन नहीं दी हुई है, अपराध के बारे में बताती है कि आईपीसी में कहीं भी अपराध शब्द लिखा हुआ है उसका क्या अर्थ लगाया जाना चाहिए। तो धारा 40 में जो अपराध है ये आईपीसी में लिखे हुए अपराधों पर भी लागू होता है कोई अपराध, और साथ ही साथ अदर एक्ट्स जिसकी कैटेगरी दी हुई है 41 एंड 42 में, ठीक है, विशेष विधि या स्थानीय विधि के तहत घोषित किए गए अपराधों को भी दुष्प्रेरण जैसे मामले में अपराध की कैटेगरी में रखा जाता है। तो रेलवे एक्ट आपकी एक विशेष विधि है, विशेष क्षेत्र में लागू है, रेलवे के क्षेत्र में रेलवे से संबंधित अपराधों के लिए वो लागू है। तो यदि रेलवे एक्ट की धारा 150 में अपराध किया जा रहा है तो आईपीसी का दुष्प्रेरण का सिद्धांत इस रेलवे एक्ट के भी ऊपर लागू होगा। यानी कि जब हम रेलवे एक्ट पढ़ें, जरूरत नहीं है फिलहाल सिलेबस में नहीं आता है, ठीक है, बाई चांस आप रेलवे में मजिस्ट्रेट हो जाइए, रेलवे में एपीओ हो जाइए, तो क्या करेंगे, कैसे मैनेज करेंगे, तो जानना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि अन्य विधियों पर भी, यानी कि अगर मैं धारा एक सौ, सॉरी, धारा 40 को पढ़ूं तो क्या पढ़ूंगा, स्पष्ट लिखा हुआ है कि इस संहिता की धाराओं में अपराध जो घोषित किए गए वो, और साथ ही साथ पूरा कई सेक्शंस लिखे हुए हैं, उनके अलावा अगर हम पढ़ें तो लिखा है अपराध शब्द इस संहिता के अधीन या एतस्मिन पश्चात यथा परिभाषित विशेष या स्थानीय विधि के अधीन दंडनीय बात का द्योतक है। यानी कि किसी स्थानीय विधि में, किसी विशेष विधि में भी अगर कोई बात दंडनीय है तो अपराध शब्द के अंतर्गत आता है। इसलिए ठीक है, आ आईपीसी के दुष्प्रेरण का अपराध करता है। ठीक है, तो आपसे जरूरत लग सकती है, इंटरव्यू में पूछ सकता है कि भाई दुष्प्रेरण का अपराध करता है ठीक, लेकिन आईपीसी में तो कहीं ये अपराध लिखा नहीं है, तो क्या ये आईपीसी का दुष्प्रेरण लागू होगा? तो आप कहिए यस लागू होगा, क्योंकि धारा 40 के अनुसार किस कोई विशेष विधि या स्थानीय विधि के अंतर्गत घोषित दंडनीय विधियां या दंडनीय कोई भी एक्ट है वो भी धारा 40 अपराध के अंतर्गत आता है। इसलिए दुष्प्रेरण का अपराध अन्य विधियों में भी दंडनीय किसी अपराध को किए जाने का अगर दुष्प्रेरण किया जाता है तो भारतीय दंड संहिता का दुष्प्रेरण का अपराध वहां लागू होगा। ये बात आप पूरी ध्यान रखे रहिएगा। मतलब अधूरा नहीं, ये अपराध है आपको पता है, लेकिन कहाँ अपराध है? रेलवे एक्ट में। फिर क्या ये रेलवे एक्ट में जो अपराध है उस पर आईपीसी भी लागू होगी? यस, उत्तर है आईपीसी भी लागू होगी। दुष्प्रेरण के मामले में अपराध जो शब्द लिखा है किसी अपराध का दुष्प्रेरण, अपराध का दुष्प्रेरण कहलाता है, दंडनीय अपराध बनाया गया है दुष्प्रेरण को, तो रेलवे एक्ट के अपराध में भी वो दुष्प्रेरक के रूप में दंडित हो सकता है। यानी काने दुष्प्रेरण का अपराध किया है और दुष्प्रेरक के रूप में दंडित किया जाएगा। ये आज का दृष्टांत था, प्री से लेकर के इंटरव्यू तक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बात आप समझे रहिए। अब प्रश्नों की टेंडेंसी इसी प्रकार की हो चुकी है कि सिर्फ आप आईपीसी में बंधे ना रहिए, अपराध को समझिए, जो भी डेफिनेशंस हैं, तरह तरह के मामले आ रहे हैं, हर एक चीज़ आपको जानना पड़ेगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को यदि ना सब्सक्राइब किया हो तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इसी प्रकार की अन्य यूजफुल वीडियोज़ मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।